आज हम बात करेंगे बिंडू एंटी के बारे में बिंडू एंटी इस ए 32-bit network computer operating system designed for user and business needing advantage capability तो जो बिंडू हमारा एंटी है वो एक 32-bit network computer operating system है जिसे उन्नत क्षमता के अब सकताओं बाले उपयों करताओं और वेबसाओं के लिए design किया गया है दा फर्स्ट बर्जन बार लेस्ट इन 1993 एज विंडू एंटी 3.1 बिच बास प्रोडूस्ट फॉर सर्वर एंड बर्क स्टेशन तो जो पहला संसकर्ण है विंडूस 99 विंडूस 90 का वो 1993 में रिलीस जारी किया गया था जो था विंडू एंटी 3.1 जिसे सर्वर और बर्क स्ट स्टेशन देक बिंडूस का थारी की तकनीक माइक्रोसउफ्ट के उत्रा दिकारें और अप्रेटिंग सिस्टम बिंडूस 2000 का अधार है बिंडू एंटी न्यू टेकनोलोजी इस त्रडूस्ट प्रोड़क्ट माइक्रोसफ्ट यो सेंड आइक्रोसफ्ट आई सेंड़ो य् और इसमें जो हैं वो दो प्रोडक्ट है Microsoft anti-workstation और Microsoft anti-server बर्ट बर्ट इस डिजान फॉर यूजर एस्पेशली बिजनेस उसर्स हूं नीड फास्टर परफॉर्मस एंड ए सिस्टम ए लिटल मॉर फेल सेफ तन Windows 95 and Windows 98 तो बोलता है जो ब्रक्टेशन है उसका जो उसको बनाया गया है वो विशेश रूप से website को प्यों करता हूं के लिए बनाया गया है जिने तेज प्रदर्शन की अब जरकता है और Windows 95 रो Windows 98 की तोड़ना में थोड़ा सा अधिक फेल सुरक्षित है बिफल सुरक्षित है दे सर्वर इस दाइन फॉर बिजनेस मशीन दैट नीड तो प्रवाइड सर्विसेश फोर नेटबर्क अटेच्ट कम्ट्यूटर तो सर्वर को website मशीनों के लिए डिजाइन किया गया ह जिने नेटबर्क से जोड़े कंप्यूटरों के लिए सेवाय प्रदान करने के शकता होती है अधर सर्वर इस रिक्वाइड टुगैदर बिद एंटरनेट सर्वर सच एस माइकोसॉफ इंटरनेट इंफॉमेशन सर्वर तो साथ में एक इंटरनेट सर्वर जैसे माइकोसॉ इंट्रोडक्शन की बिद्व एंटी जो है वो 1993 में बिद्व एंटी थ्री पॉंट बाने की रूपर इसका पहला बर्जन लाउंच किया गया था और इसमें हमारे पास जो है माइकोसॉफ्ट की दो ऑपरेटिंग सिस्टम थे बिद्व तूसाउजन और बिद्व एंटी ब एक तो यह था हमारी बिद्व के बारा में इंट्रोडक्शन है हम इस स्टेश में हम देखेंगे फीचर्स ऑफ बिंडू एंटी तो बिंड़ एंटी की क्या शेश्चता हैं सबसे पहले बता रहा है विंड़ो एंटी फैंटी फैमले इंट्रोडूस्ट स्केरर आटोमेटिकली स्पोर्ट लार्ज साइस हाड डिस्क प्रोवाइड सीक्यूर्टी लाइक परमिशन्स एंड इंक्रिप्शन तो जो बिंडो एंटी स्क्रिप्शेश तौम सबसे पहली उता रहा है बिंडो एंटी प्रिवार ने डिफॉल्ट फायल सिस्टम यानि की ए इसकी आगे की फीचर तो दूसरा फीचर है मारा बिंडो एंटी स्पोर्ट प्रिमिटिव मल्टी टास्किंग फीचर सो देट और कंप्यूटर प्रोग्राम शेर ऑप्रेटिंग सिस्टम एंड हाडबेर सोर्सिस तो बिंडो एंटी प्रिमिटिव मल्टी टास्किंग फीच प्रवाइड दा फीचर्स टू लॉग ऑन दा सिस्टम रिमोटली तो जो विंडू एंटी फॉर पांट टर्मिल सर्बस जो हमारा सिस्टम है वो दूरस्त जहां पर जो दूर है हमारे दूर से दूरस्त रूप से लॉग ओन करने की सुब्दा हमारा प्रदान करता है इसके यह दिजाइन किया गया था और मत्द दूर से जो दूर रह रहा है वो इसमें लॉग इन कर सकते हैं और तिसरा है हमारा विंडू एंटी स्पोर्ट न्यूमिर्स नेटबर्क फीचर्स तो जो एंटी हम नेटबर्क है वो कई सुबदाओं को देवों स्पोर्ट करता है वह मारा बाहुत सारी नेटबर्क फीचर्स को सपोड करता है आज आएाएी बिंडूस एंटी वर्क प्क्डेशका 4.0 सिस्टम रेकृर्मेट अगर आए अपने कंप्यूटर मे 0 105 müsst कि बालना है तो हमें निक्या र्कॉर्यमन डिंट लगेंगे डियाора थे जो तो जो हमारा computer होगा वो Pentium बेस system होगा उसमें Pentium का प्रसेस लगा होगा 12 MB memory RAM 16 MB recommended और उसमें 12 MB RAM होगी और 16 MB जो है वो recommended मतला अनुशंसित होगी 110 MB available hard disk space तो जो hard disk का space है वो 110 MB होना चाहिए CD-ROM drive or assess to a CD-ROM over a network तो CD-ROM drive लगा होना चाहिए जा फिर CD-ROM जो है उसे network के उपर assess किया जा सकता हो अगला है BGA और higher resolution display adapter तो BGA जा higher resolution बाले display adapter लगा होना चाहिए और last है Microsoft mouse और compatible pointing device जा तो Microsoft का mouse लगा होना चाहिए जा फिर उसे के जैसा कोई pointing device हमारा प्लागा होना चाहिए तो यह थी अगर हमने अपनी system में window anti-webstation 4.0 डारना है तो कौन-कौन से इसमें हमारे पास features requirement होनी चाहिए अब हम देखेंगे कि advantage क्या है window anti की और disadvantage क्या है सबसे बहुत है तो सबसे बहुत है मतलब आखों को यह बहुत ही अच्छा लगता है अगर हम इसको देखेंगे तो आखों के लिए अच्छा है low system requirement और system की कम जुरूरतों के ऊपर चल सकता है runs well on old machines if all patches are installed अगर हमने सारे patches डाले हैं पैच लगाए हैं तो पराने machine उपर भी अच्छा चलता है faster to operate संचारित करने के लिए तेह हैं चलाने के लिए असान है और है security implemented on और इसके उपर हम जो है वो security जो है वो लगा सकते हैं तेहीं स्रक्षा इसके उपर लगा सकते हैं disadvantage of 20 इसकी कमिया क्या है नुक्सान क्या है तो उससे एक है more easy to catch virus and malware तो इसमें बाइरस और malware को पकना असान है वे unstable and crash is so often if you do not have patches installed और अगर हमने patches नहीं डाले हैं तो यह अक्सर crash हमारा जो हो हो जाता है तो यह था हमारा window anti उसके features उसके install करने के लिए क्या क्या चाहिए और हमारे window anti के advantage और disadvantage क्या क्या है तो यह सारी हमने इस topic में कबर की